हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। और गुड मॉर्निंग इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये है सुबह का टाइम जब मैं वॉइस ओवर दे रही हूँ। और ये तो वैसे सुबह का टाइम नहीं है, ये ग्यारह साढ़े ग्यारह का टाइम हो रहा है। हम लोग जा रहे हैं ग्रोसरी शॉपिंग लाने के लिए। तो जब हम लोग गए ना वहाँ पे तो देखा कि बहुत ज़्यादा भीड़ था। तो एक दो शॉप हम लोग गए, लेकिन दोनों में ही बहुत ज़्यादा भीड़ था। तो फिर हम लोग वापस आ गए बिना कुछ सामान लिए। और आप देख सकते हो कितना ज़्यादा धूप किया हुआ है। तो बस फिर हम लोग नेक्स्ट डे जाएँगे। और आज का जो दिन है, आज है फ्राइडे। और उसके बाद हम लोग चले आए थे। और ये है शाम का टाइम, शाम के बज रहे हैं अभी साढ़े छः या सात बज रहे होंगे। तो मैंने सोचा कि चलो पहले रोटी सब्ज़ी जो भी बनाना है मैं बना लेती हूँ। और आजकल मैं बहुत जल्दी बना रही हूँ क्योंकि इस घर में, इस किचन में से मुझे जल्दी जल्दी निकलना है खाना पीना बना के। बहुत ज़्यादा गर्मी होती है यहाँ पे।
तो अभी मैं आ गई हूँ ऊपर छत पे और यहाँ पे मैं बैठी हुई हूँ और रोटी वगैरह मैंने कर लिया है, रोटी मैंने बना दी है। और आजकल ना गर्मी के महीने में जो है चेहरा पूरा काला पड़ गया है मेरा तो। और होता है सभी का ऐसा होता है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो रही है और सबके यहाँ ही हो रही होगी क्योंकि हमारे यहाँ तो मैं नहीं कह सकती क्योंकि गर्मी का सीज़न है तो सबके यहाँ ही गर्मी हो रही है। तो सुबह मैं ना सोच रही थी कि सुबह सुबह ही ब्लॉगिंग का स्टार्ट करूँ, लेकिन नहीं हो पा रहा है अभी। और थोड़ा सा आज बिजी थी मैं, बिजी थी मतलब कि आ, कुछ खरीदना था मुझे तो नहीं, लेकिन हमारे कुछ रिलेटिव्स रिलेटिव्स मतलब मेरे हस्बैंड के दोस्त के बेटी, उनके लिए कुछ खरीदना था तो वो लोग आए थे यहाँ पे। तो बस मैंने उनको, उनके साथ में गई थी कपड़े लाने के लिए, तो बस इसीलिए मैंने ब्लॉगिंग का स्टार्ट नहीं किया था। और अभी मैंने सोचा कि चलो अभी ब्लॉगिंग का स्टार्ट करती हूँ। और हिंदी वीडियो जो है मैं बहुत ही कम ध्यान दे रही हूँ उसमें, क्योंकि उतना ज़्यादा नहीं कर पा रही हूँ दोनों की तरफ, मतलब कि दोनों के, दोनों में टाइम जो है मेरा नहीं हो पा रहा है, तो इसीलिए। और फिर भी मैं कोशिश हमेशा ही करती हूँ कि दो तीन दिन में भी एक वीडियो डालूँ, लेकिन कभी-कभी होता भी है और कभी-कभी चार पाँच दिन भी हो जा रहे हैं। तो ट्राई करूँगी कि रोज़ रोज़ वीडियो तो नहीं डाल पाऊँगी, लेकिन दो तीन दिन में एक ज़रूर डालूँगी। तो बस, और अभी टाइम हो रहा है, अभी छः बज रहे हैं और मैंने आज कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया है, ना हिंदी में ना ही संबलपुरी में। मेरे पास ना आज नेट पैक ख़त्म हो गया था, तो इसलिए मैंने कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया है। जस्ट मैं रोटी बना रही थी और लाइट चली गई, तो नीचे अगर लाइट चली जाती है ना तो नीचे बिल्कुल भी रहा नहीं जा रहा, पूरा गर्मी और इतना ज़्यादा गर्मी, बाप रे बाप क्या बताऊँ मैं आपको। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो ऊपर चलती हूँ थोड़ी थोड़ी टाइम के लिए, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं, थोड़े टाइम के लिए, क्योंकि मैंने सब्ज़ी नहीं बनाई है और आज मैं प्याज और आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी और आप लोग के साथ शेयर करूँगी और जो भी हो पाएगा थोड़ा बहुत। आजकल मैं ट्राई कर रही हूँ कि थोड़ा बहुत हिंदी में भी अपना ध्यान दूँ और हमारे रायगढ़ जो ज़िला है ना, वहाँ पे ना कोई भी कोरोना पेशेंट नहीं था, कोई भी कोरोना का मरीज़ नहीं था, लेकिन अभी एक दो निकल चुके हैं तो ना बहुत ज़्यादा डर भी हो रही है, बहुत ज़्यादा डर भी लग रहा है कि पता नहीं क्या होगा, क्या नहीं। पता नहीं कब तक ये जो बीमारी है, पता नहीं कब तक ये ख़त्म होगा, बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा है। और भगवान करे बहुत जल्दी ये सब ख़त्म हो जाए, पहले की तरह माहौल हो जाए। सब लोग जैसे आते जाते, कहीं घूमते फिरते, ऐसे माहौल पहले की तरह हो जाए तो बहुत अच्छा लगेगा। और बस भगवान से यही प्रार्थना है कि सब कुछ ठीक हो जाए, किसी को कुछ भी प्रॉब्लम ना हो, किसी को कुछ भी तकलीफ़ ना हो, किसी को किस, किसी के घर में कोई भी इंसान अपनी घर वालों से दूर ना रहे। और क्या कह सकती हूँ, और हम लोग तो वैसे भी अपने अपने घर में हैं, लेकिन ना जो लोग बाहर गए हुए हैं, जैसे दिल्ली, मुंबई, जैसे बाहर की, इंडिया से बाहर भी जो लोग हैं, वो लोग भी तरस रहे होंगे कि घर के लोगों के साथ मिलने के लिए। तो वो लोग भी तरस रहे होंगे कि काश हम लोग कब जाएं, घर कब जाएं घर, लेकिन नहीं हो पा रहा है लॉकडाउन की वजह से। तो चलिए गाइस, अभी मैं यहाँ पे थोड़ी देर के लिए पे बैठूंगी, फिर हम चलेंगे नीचे। और मैं आज बनाऊंगी आलू प्याज की सब्जी और रोटी और चावल है जो कि मैं और मेरी सासू माँ खा लेंगे। और ऊपर जब भी आप लोग, जब भी मैं वीडियो बनाती हूँ ना, पता नहीं कोई गाड़ी आ जाती है, कोई पता नहीं बहुत ज़्यादा ना साउंड होने लगती है, तो इसीलिए मैं ज़्यादातर ऊपर वीडियो नहीं बनाती हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं थोड़ी देर के बाद जब मैं खाना बनाऊंगी। लाइट आने दीजिए, फिर मैं खाना बनाऊंगी।
तो बस अभी लाइट भी आ चुकी है और यहाँ पे मैं काट रही हूँ टमाटर और प्याज और आलू को मैंने पहले ही काटा हुआ है। और उसके बाद ना मैं बस खाना बनाने ही वाली थी कि एक फ़ोन आ गया था, तो उसके बाद मैं डायरेक्ट बनाने के बाद आप लोगों से मिल रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारा कुछ छोंक कर लगा दिया था, जीरा, सरसों, प्याज और टमाटर, आलू, बस सिंपल सी सब्जी होगी। तो देखिए, और ये आधा बना है, पूरा नहीं पका है अभी। तो बस इस तरीके का सब्जी ना रोटी में बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस ये सब्जी बनाने के बाद मैं फिर ब्लॉगिंग को एंड कर दी थी। और फिर नेक्स्ट डे का है ये ये जो दिन है ये है नेक्स्ट डे सैटरडे। तो यहाँ पे दोपहर का टाइम हो रहा है और दोपहर में मैं सो के अभी जस्ट उठी हूँ। और उसके बाद हम लोगों ने आज सुबह सुबह मैं ब्लॉगिंग का स्टार्ट नहीं की थी, क्योंकि क्या हुआ ना, हम लोग फिर से गए थे सामान लाने के लिए, ग्रोसरी शॉपिंग। तो बस आज हम लोग लेके आए हैं और हमारे पास में ही एक दुकान है जहाँ पे ज़्यादा भीड़ नहीं रहती, तो हम लोग वैसे कभी नहीं लाते हैं वहाँ से, लेकिन हम लोगों ने सोचा चलो
आज ले आते हैं क्योंकि ज़रूरत भी थी, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि ख़त्म हो गई थी। और अभी हमारे यहाँ तो जो संडे और मंडे दो दिन हैं रहते हैं दुकान दुकान और मार्केट सारा कुछ बंद रहता है। तो मैंने सोचा फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती तो मैंने सोचा कि चलो आज ले आते हैं। तो बस ये सारे सामान मैं लेके आई हूँ और अभी सारे सामान को मैं डिब्बों में भर के रखूँगी। जो डिब्बों में भरना होगा वो रखूँगी डिब्बों में भर के और जो कुछ ऐसे ही रखना होगा वो सारा को मैं ऐसे ही रख दूँगी। तो यहाँ पे ट्रैक्टर चल रहा है तो आपको आवाज़ बहुत ही ज़्यादा सुनाई दे रही होगी। क्या होता है ना कि किचन में जब भी मैं वॉइस ओवर करती हूँ तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉइज़ आती है क्योंकि जो रोड है ना मेन रोड तो वहाँ पे मेरा किचन है। तो इसीलिए तो देखिए यहाँ पे सारा कुछ मैं निकाल रही हूँ और ग्रोसरी शॉपिंग में मैं ले आई हूँ चीनी चीनी और दाल चा, चावल तो नहीं, चावल तो हम लोग ना एक साल के लिए ही ख़रीदते हैं और घर पे चावल निकल आता है तो हम घर पे ही, घर का जो चावल होता है वो लाते हैं और ख़रीद के नहीं लाते हैं दुकान से। तो यहाँ पे चाय पत्ती और नमकीन और बहुत सारा है जो सूजी वगैरह नाश्ते, जो नाश्ता हम लोग करते हैं उसके लिए मैंने कुछ लाया है। तो बस ये सब ग्रोसरी मैं हर महीने ही लाती हूँ, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हस्बैंड को अगर भेजो ना ग्रोसरी शॉपिंग करने के लिए तो वो कुछ कुछ लाते हैं और बहुत कुछ नहीं लाते हैं, तो इसीलिए मुझे नहीं पसंद है उनको उनको भेजना ग्रोसरी शॉपिंग के लिए, तो इसलिए मैं खुद जाती हूँ। और मैं खुद मतलब कि क्या होता है ना, दीदी अगर मेरे साथ जाती हैं, दीदी हो या कोई भी हो, अगर साथ में चलते हैं तो ही जाती हूँ, अकेली मैं भी नहीं जाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे सारा कुछ को मैं भर के रख दूँगी और फिर हम लोग चलेंगे कुछ काम धंधा करने। और यहाँ पे उड़द की दाल मैं लाई हूँ। और अभी ना जो भी सामान का रेट है वो थोड़ा सा बढ़ गया है क्योंकि सामान बाहर से नहीं आ रहा है, तो इसीलिए कुछ सामान है जो कि दो तीन रुपए ज़्यादा ले रहे हैं। तो बस चलेगा, क्या करेंगे, फिर मिल रहा है ये बड़ी बात है, नहीं तो फिर बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती सबको ही। और तो हमारे यहाँ तो बीच में कह रहे थे, बीच में मतलब कि कुछ दो चार दिन पहले कह रहे थे कि नमक नहीं मिलने वाला है, तो मेरी सासू माँ ने ना बहुत सारे नमक के पैकेट जो है वो लेके आ गई थी कि पता नहीं फिर मिलेगा नहीं मिलेगा, तो इसीलिए। तो वैसे तो मिल रहा है, सब कुछ ही मिल रहा है, बट ना बहुत कम मिल रहा है। तो देखिए, और कुछ कुछ चीज़ें थी जो कि मुझे और चाहिए थी लेकिन ना नहीं था, शॉप में नहीं था, तो इसीलिए वो उन्होंने कहा कि कल आएगा, तो फिर मैं हस्बैंड को कह दूँगी लाने के लिए। तो देखिए वहाँ पे जो भी डिब्बों में भरना था मैंने भर दिया है और जो कुछ एक्स्ट्रा होता है तो उसको मैं ना अलग एक जगह पर ऐसे ही प्लास्टिक में ही रहने देती हूँ। जब ज़रूरत पड़ती है तब निकाल निकाल के इसका यूज़ करती हूँ। तो चलिए फिर मैं सारा कुछ भर लेती हूँ, फिर हम लोग बात करते हैं। तो बस अभी सारा कुछ रख दिया है और वीडियो भी लंबा हो जाएगा बहुत ज़्यादा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।